दोस्तों स्वागत है आप सभी का ShaktiKnowledgePoint के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर। तो आज की इस वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है present perfect tense। आप लोगों ने कई बार कमेंट करके मेरे से पूछा था कि आप प्रेजेंट परफेक्ट या परफेक्ट टेंस कब पढ़ा रहे हैं। तो आज की इस वीडियो से मैं आपको जो पांच वीडियो आपको मिलेंगे वो सभी present perfect tense के होंगे। और present perfect tense पढ़ने के पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वर्ब के तीनों फॉर्म आप याद कर लीजिए। अगर आपको नहीं आते हैं, आपको कैसे याद करना है, इसके लिए मैंने एक वीडियो बना के रखा हुआ है। आपको यहाँ पे आई बटन पे भी उसकी लिंक मिल जाएगी और डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी। प्लीज़ जाइए, उसको देखिए और वहाँ से आप समझिए कि वर्ब के तीनों फॉर्म याद करना कैसे याद करते हैं, क्योंकि काफ़ी आसान होता है। क्योंकि वर्ब का तीसरा फॉर्म हमारे present perfect tense में यूज किया जाता है। अगर ये चीज़ हमको नहीं आती होगी तो प्रेजेंट परफेक्ट हो, चाहे तो पास्ट परफेक्ट टेंस हो, चाहे Future perfect tense हो, आपको नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आपको वर्ब का तीसरा फॉर्म पता नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबाइए, उसमें ऑल को सेलेक्ट करिए ताकि आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो।
दोस्तों हो सकता है कि स्टार्टिंग में आपको वीडियो थोड़ी समझने में दिक्कत हो, लेकिन अगर आप वीडियो को देखते रहेंगे तो आपको, ऐसा मेरा मानना है कि आपको वीडियो पूरा समझ में आएगा, क्योंकि कुछ चीज़ें मैं आपको नहीं बताऊंगा जो आपको हेल्प करेंगी, जो आप लोग हो सकता है कि इसके पहले आप ना पढ़े हों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम ये देखते हैं कि कैसे पहचानेंगे कि जो कोई भी टेंस जो लिखा हुआ है वो present perfect tense का है या नहीं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे पहचान लिखी हुई है, हिंदी वाक्यों के अंत में चुका है, चुकी है, चुके हैं, या तो ये तीन चीज़ें तो आपने पहले से पढ़ रखी हैं, आपको हो सकता आती होंगी, बट ये भी आपका होता है कि आ है, ई है, ए है, है ना। ऐसे इसी से बनते हुए सेंटेंस देखिए, जैसे लिखा दिया है, है ना, लिया है, दी है, ली है। देखिए ली है तो ई है आता है उसमें, लिया है तो आ है आता है। तो कहने का मतलब है, अगर यहाँ पे आप एग्जाम्पल देख लीजिए कि राजू ने अपनी सफ़ेद कार बेच दी है, इसमें ई है आता है, ये तो चुका है तो आपको समझ में आ ही गया, ली है इसमें भी ई है आता है। तो ऐसे सेंटेंस है ना जिनके द्वारा हमें किसी कार्य के पूरा होने का आभास होता हो, वो present perfect tense में आता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए पहला सेंटेंस है, क्या लिखा कि राजू ने अपनी कार अपनी सफ़ेद कार बेच दी है। तो उसने अपनी कार बेच दी है, अब उसको बेचना शेष नहीं है, है ना। तो यहाँ से हमको ये पता चल रहा है कि ये इसमें क्या है कि ये कार्य इसमें जो भी कार्य हो रहा था वो पूरा हो चुका है। समझ में आया आपको इतनी इतनी चीज़ें। चलिए आगे देखते हैं सब। अब स्ट्रक्चर देखते हैं क्या स्ट्रक्चर होता है जब भी सेंटेंस बनाएंगे। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है, उसके बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लिखनी है, उसके बाद आपको मेन वर्ब का देखिए थर्ड फॉर्म यूज करना है, तीसरा फॉर्म। जैसे गो का तीसरा फॉर्म क्या होता है, गो वेंट गॉन, तो गॉन क्या होगा, तीसरा फॉर्म होगा। उसके बाद हमको ऑब्जेक्ट लिखना है, फिर अदर वर्ड लिखना है। हालांकि ये चीज़ आपको आती है, यहाँ पे सिर्फ वर्ब का फॉर्म चेंज हुआ है। ठीक है, चलिए अब हम ये देखते हैं कि हेल्पिंग वर्ब हमारे present perfect tense में कौन सी यूज होती है। तो Helping verb कौन सी यूज होती है हमारे सेंटेंस में, हैज और हैव। देखिए ये हैज लिखा है और ये हैव। अब हैज कब यूज करेंगे और हैव कब यूज करेंगे, यहाँ पे देख लीजिए। जब भी आपका सब्जेक्ट क्या हो, ही हो, सी हो, इट हो, किसी का नाम लिखा हो या तो सिंगुलर हो सब्जेक्ट आपका, तो आप हैज का यूज करेंगे। बट अगर आपका सब्जेक्ट आई हो, वी हो, यू हो, दे हो या प्लूरल हो, है ना, तब आप क्या यूज करेंगे, हैव का यूज करेंगे। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए तो चलिए दोस्तों अब एग्जाम्पल्स बनाते हैं। तो पहला एग्जाम्पल क्या लिखा है कि राजू ने अपनी सफ़ेद कार बेच दी है। ठीक है, तो सबसे पहले हमको क्या देखना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है हमारा, है राजू। तो राजू को हम क्या लिखेंगे, राजू नाम है तो हमने लिख दिया राजू। अब राजू के साथ क्या लगाना हमको, हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब क्या होता है, जब भी किसी का नाम होता है तो क्या आता है, हैज। तो राजू हैज हेल्पिंग वर्ब हो गया। उसके बाद क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है। ठीक है, मेन वर्ब यहाँ पे क्या है, देखिए बेचना। तो अब आपको पता होना चाहिए कि बेचना काहे मीन्स होता है। तो आपको क्या पता है कि बेचना को जो स्पेलिंग है, मीनिंग होती है, वो क्या होती है, सेल। और सेल के तीनों फॉर्म चाहिए हमको, क्योंकि थर्ड फॉर्म को यूज करना है। तो सेल, सोल्ड, सोल्ड। इसका मतलब कि बेचना को का थर्ड फॉर्म क्या हो गया, sold. S O L D, spelling आपको मैं बता देता हूँ। तो राजू हैज सोल्ड। उसके बाद क्या करना है, ऑब्जेक्ट लगाना है। ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, अपनी सफ़ेद कार। क्या उसने बेची थी अपनी सफ़ेद कार। अपनी के लिए क्या हो गया, राजू है। तो अब आपको पता है कि क्या यूज हो जाएगा, हिज. तो राजू हैज सोल्ड हिज. अब क्या बचा, सफ़ेद कार। सफ़ेद के लिए हम क्या बोलेंगे, व्हाइट, और कार के लिए कार, फुल स्टॉप। तो देखिए ये सेंटेंस हमने कितना इजी तरीके से बना दिया। क्या सेंटेंस बन गया कि Raju has sold his white car. I hope समझ में आ गया होगा। सेंटेंस दूसरा देखते हैं, क्या लिखा है कि वह दरवाज़ा पहले ही बंद कर चुका है, है ना। अब देखिए चुका है लगा है, ये तो आपका फेवरेट है, आपको पता है ये चीज़ें। इस सेंटेंस को बनाते हैं, कैसे बनाएंगे चलिए देखिए। पहले लिखा है कि चुका है, इसका मतलब कोई लड़का होगा, है ना, क्योंकि वह, तो अब जब लड़का होता है तो वह के लिए क्या यूज करते हैं, ही। तो सब्जेक्ट हमने लिख दिया कि ही। उसके बाद आपको क्या करना है, हेल्पिंग वर्ब लगाना है। हेल्पिंग वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगती है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, ही। ही के साथ क्या लगता है, हैज। तो क्या हो जाएगा, ही हैज। उसके बाद क्या करना है हमको, हेल्पिंग वर्ब हो गई, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। मेन वर्ब क्या है, बंद करना, है ना। बंद करना का मीन्स होता है शट। शट के जो तीनों फॉर्म होते हैं क्या होते हैं, शट शट शट। इसका मतलब कि वर्ब के शट के तीनों फॉर्म सेम होते हैं। तो यहाँ पे आपको एक अच्छी चीज़ मिल गई, तो हमने क्या लिख दिया, शट।
अब आपको ध्यान में आ रहा होगा कि यहाँ पे मैं, मैंने जगह क्यों छोड़ी है। देखिए इसको, देखिए बंद करना ठीक है, हमने यहाँ तो हमने बताया था कि हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या आपको लगा देना है, मेन वर्ब। लेकिन आप ये ध्यान रखिए कि अगर ऐसा लिखा हो कि पहले ही, है ना, अगर ऐसा कोई वर्ड आता कि पहले ही, तो हमको क्या करना है। अब जैसे नाम में भी आ रहा कि पहले ही, तो इसको भी हम क्या करेंगे, पहले ही को हम मेन वर्ब के पहले लिख देंगे, ठीक, पहले पहले। तो क्या करेंगे, ही हैज़, पहले ही को मतलब ऑलरेडी, है ना, यानी ये चीज़ कर चुका है वो। अब आप बोल रहे हो कि दरवाज़ा बंद कर दो, वो पहले ही बंद कर चुका है, ठीक है। तो पहले ही को हम क्या बोलते हैं, already, A L R E A D Y. चलिए ये अच्छे से दिख नहीं रहा, मैं इसको इरेज करके प्रॉपर आपको लिख देता हूँ। तो ही हैज़ ऑलरेडी शट, ठीक है, ये आपको समझ में आया ना कि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी क्यों लिख दिया, ये पहले ही के लिए वजह से आया इधर पे। और जब भी कभी आपको पहले ही या जैसे कुछ वर्ड आपको देखने को मिले, और जैसे कि होता है हमेशा, हमेशा के लिए हम ऑलवेज यूज करते हैं, तो वहाँ भी ही हैज़ ऑलवेज लिखा होता है ना। अगर यहाँ लिखा होता हमेशा, तो वहाँ पे क्या लिख देते हैं, यहाँ पे ऑलवेज, उसके बाद मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखेंगे, ठीक है। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। तो ही हैज़ ऑलरेडी शट, क्या बंद कर चुका होगा भाई, दरवाज़ा, तो shut the door. I hope ये सेंटेंस भी आपको क्लियर हो गया होगा। आपको यहाँ थोड़ा सा समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन ये आप जान लीजिए कि कभी भी जैसा ऐसा लिखा होता है कि वह हमेशा से कुछ कर रहा है या तो पहले ही बंद कर चुका है, तो वो उसको ध्यान रखना कि जैसे पहले लिखा है तो उसको भी हम मेन वर्ब के पहले ही लिख देंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस बनाते हैं, क्या लिखा है, मैंने कोरोना की वैक्सीन लगवा ली है। चलिए इस समय वैक्सीनेशन का काम चल रहा है, तो आई होप जिनकी एज हो गई होगी 45 के अबव, तो उन्होंने कोरोना की वैक्सीन लगवा ली होगी। और ज़रूरी है क्योंकि आप जान रहे हैं कि इस समय कितना ज़्यादा कोरोना का आतंक चल रहा है। तो चलिए इस सेंटेंस को बनाते हैं, अगर इसको हम बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे। तो सबसे पहले लिखा कि मैंने, सब्जेक्ट, मैंने इसका मतलब अपनी बात कर रहा हूँ, तो उसके लिए हम आई यूज करेंगे। तो क्या लिख देंगे यहाँ पे, आई। उसके बाद हमको क्या लगाना है, हेल्पिंग वर्ब। तो हेल्पिंग वर्ब देखिए आई के साथ क्या लगती है, हैव। तो क्या लिखेंगे, आई हैव. उसके बाद क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो लगवा ली है, इसका मतलब क्या है, गेट होता है, ठीक है। जनरली क्या होता है, जैसे मिल गई है और लगवा ली है, इसके लिए हम गेट करते हैं, गेट मेन वर्ब का यूज करते हैं। और उसका थर्ड फॉर्म क्या होता है, गेट गॉट गॉट, तीन फॉर्म होते हैं। तो गॉट यहाँ पे यूज करेंगे, तो आई हैव गॉट. अब क्या लगवा ली है, कोरोना की वैक्सीन, तो क्या लिखेंगे, कोरोना वैक्सीन।
आई होप ये सेंटेंस आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, लगवाने के लिए हमने क्या किया, गेट मेन वर्ब का यूज किया और गेट का थर्ड फॉर्म क्या हुआ, गॉट। इसी वजह से यहाँ पे गॉट लगा हुआ है। तो I have got corona vaccine, मतलब मैंने कोरोना की वैक्सीन लगवा ली है। आई होप ये तीनों सेंटेंस आपको समझ में आ गए होंगे। चलिए और सेंटेंस हम बनाते हैं, बट उसके पहले अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों आ जाइए, ये तीन सेंटेंस मैंने लिख दिए हैं। अगर आपको पहले के सेंटेंस आपको समझ में आए हैं तो इन सेंटेंस को भी आप बहुत अच्छी तरीके से बना लोगे। आप लोग बना लीजिए वीडियो को पॉज करके, उसके बाद मैं जब इसको बनाऊंगा तो आप कॉपी कर लीजिएगा कि आपका सही है या नहीं। तो चलिए बनाते हैं फोर्थ सेंटेंस। क्या लिखा हुआ है, उसने मुझे देख लिया है। ठीक है, देखो यहाँ पे आया लिया है, मैंने क्या बताया था, दिया है, लिया है, खाया है, हंसा है, रोया है, ऐसे सेंटेंस क्या आते हैं present perfect tense में। तो इसको बनाते हैं। देखिए उसने, इस उसने यानी किसी दूसरे की बात कर रहे हैं हम, तो उसने के लिए हम क्या लिखेंगे, वह। वह, इसको उसने यानी वह की जैसी प्रोनाउंसिएट करेंगे। तो वह को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, ही। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या यूज़ कर लेना है, ही। उसके बाद आपको क्या करना है, मेन वर्ब, Helping verb लगाना है। Helping verb देखिए ही के साथ क्या यूज होती है, हैज। क्या लिखेंगे, ही हैज। उसके बाद क्या करना है, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो मेन वर्ब यहाँ पे क्या है, देख लेना, है ना, यानी देख लिया किसी ने। देखना का मीन्स होता है आपको पता है, सी यानी देखना होता है, तो सी सा सीन, इसको तीनों फॉर्म होते हैं। तो यहाँ पे इसका थर्ड फॉर्म क्या यूज हो जाएगा, seen, S double E N. तो ही हैज सीन। फिर क्या बचा, मुझे, किसे देख लिया है, मुझे, यानी क्या लिखेंगे, he has seen to me. क्या सेंटेंस बन गया, he has seen to me. I hope अच्छे से आपको क्लियर हो रहा होगा चीज़ें। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा कि मैंने खाना पहले ही खा चुका हूँ, सॉरी मैं खाना पहले ही खा चुका हूँ। देखिए यहाँ भी पहले ही आया, ऐसे सेंटेंस इसलिए ला रहा हूँ ताकि आपको ये पहले ही वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ठीक है, तो मैंने खाना पहले ही खा चुका हूँ, इसको क्या मैं कैसे बनाऊँगा, मैं के लिए क्या लिखेंगे, आई। अब आई के साथ आपको क्या पता है कि Helping verb क्या जो होती है, हैव, तो I have. उसके बाद हमको क्या करना है, मेन वर्ब लगाना है। तो मेन वर्ब क्या है हमारी, मेन वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाना है। तो मेन वर्ब क्या है, खा चुका, यानी खाना, मेन वर्ब हो गई। लेकिन उसके पहले हमको क्या यूज करना पड़ेगा, पहले ही, यानी ऑलरेडी। तो देखिए ऑलरेडी में A L R E A D Y use करना है, ए डबल एल आप यूज नहीं करेंगे, अदरवाइज वो गलत हो जाएगा। क्या यूज करेंगे, A L R E A D Y, आपकी क्या होनी चाहिए, स्पेलिंग होनी चाहिए। तो I have already, अब खा चुका, खाना का मीन्स होता है ईट, वर्ब की बात कर रहा हूँ, ठीक है।
फूड यानी भी खाना होता है, लेकिन वो ऑब्जेक्ट होता है। और यहाँ पे मैं वर्ब की बात कर रहा हूँ, मेन वर्ब की, तो यहाँ पे खाना का मतलब क्या हो गया, ईट यानी खाना। तो ईट का थर्ड फॉर्म क्या होता है, ईटन, ईट एट ईटन, तीनों फॉर्म होते हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, eaten, E A T E N. तो आई हैव ऑलरेडी ईटन क्या, खाना। तो अब इस खाने का मतलब क्या हो जाएगा, फूड। तो I I have already eaten food. I hope ये सेंटेंस भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस बनाते हैं। क्या लिखा है, सुरेश एक उपन्यास पहले ही लिख चुका है। यहाँ भी देखिए पहले ही का कॉन्सेप्ट आपके सामने है। इसको कैसे बनाएंगे, कोई बात, सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, सुरेश, तो सुरेश लिख दिया हमने। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब नाम के साथ क्या आती है, आपको I hope याद हो गया होगा, नाम के साथ हैज़ का यूज करते हैं, सुरेश हैज़। उसके बाद क्या करना है, हमको लिखना होता है मेन वर्ब थर्ड फॉर्म। तो मेन वर्ब के थर्ड फॉर्म के पहले अब पहले ही लिखा है, पहले ही लिखा है, इसका मतलब इसको पहले हम लिखना है। तो यहाँ फिर वही लिखेंगे ऑलरेडी, तो A L R E A D Y, तो सुरेश हैज़ ऑलरेडी। अब लिखना का मीन्स होता है आपको पता है, लिखना यानी होता है राइट। राइट के तीनों फॉर्म क्या होते हैं, तीनों फॉर्म राइट, रोट, रिटन। तो इसका तीसरा फॉर्म क्या हो जाएगा, रिटन। यहाँ पे हम यूज करेंगे, ध्यान रखिएगा इसमें R R W R I double T E N होगा, है ना, क्योंकि राइट की स्पेलिंग क्या होती है, W R I T E होती है, लेकिन यहाँ पे डबल टी यूज करेंगे, ठीक। तो सुरेश हैज ऑलरेडी रिटन, क्या पहले लिख चुका होगा, एक उपन्यास। एक उपन्यास यानी आ नॉवेल, नॉवेल यानी होता है उपन्यास। ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो उपन्यास की स्पेलिंग होगी एन ओ वी ई एल होगी, ना कि एन ओ बी ई एल होगी। देखिए ये उपन्यास यानी होता है नोवेल, सॉरी इस नोवेल यानी होता है उपन्यास, लेकिन अगर आप यहाँ पे यूज करेंगे N O B E L अगर आप यूज कर लेंगे, इसका मतलब होता है नोबल यानी एक महान व्यक्ति, एक महान व्यक्ति, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा अगर आप थोड़ा मोड़ा अगर स्पेलिंग गलती करेंगे तो चीज़ें आपकी थोड़ा सा अलग हो जाएंगी। तो ध्यान रखिएगा कि नोवेल की स्पेलिंग क्या होगी, N O V E L. I hope इस वीडियो में मैंने जितने भी सेंटेंस आपको समझाए हैं वो आपको समझ में आ गए होंगे। अगर इसमें किसी भी प्रकार का आपको कोई डाउट हो रहा हो या कोई आपको कोई चीज़ें नहीं समझ में आ रही हो तो वीडियो में आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मैं जब नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपका वीडियो, आपका जो डाउट है वो क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। भगवान आपका दिन शुभ रखे।